कोरोना वायरस के खिलाफ जंग लड़ने वाले योद्धाओं को आज भारतीय सेना ने सलामी दी। सेना ने उन अस्पतालों पर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए जहां कोरोना से संक्रमित मरीजों का इलाज हो रहा है। आपको बता दें कि chief of defence staff general Bipin Rawat ने ये कहा था कि हम सभी कोरोना योद्धाओं का शुक्रिया अदा करते हैं। डॉक्टर, नर्स, सफाई कर्मी, पुलिस, होमगार्ड, डिलीवरी बॉय और मीडिया सरकार का संदेश जनता तक पहुंचा रहे हैं। मुश्किल समय में भी जिंदगी को कैसे जारी रखना है, वायुसेना के हेलीकॉप्टर ने कोरोना वॉरियर्स का सम्मान करने के लिए चेन्नई के राजीव गांधी जनरल अस्पताल पर पुष्प वर्षा की, तो वहीं भारतीय वायुसेना के चौपर ने दिल्ली पुलिस कर्मियों का आभार प्रकट करते हुए पुलिस युद्ध स्मारक पर फूलों की बरसात की। हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, गोवा, लेह और लखनऊ की तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां हेलीकॉप्टर के जरिए कोरोना योद्धाओं पर फूल बरसाकर उनका सम्मान किया गया। फ्रंटलाइन योद्धाओं पर पुष्प वर्षा की गई, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत जरूरी हो जाता है। ये वो लोग हैं जो लगातार कोरोना से लड़ने में लगे हुए हैं, अपने घरों से दूर निरंतर प्रयास कर रहे हैं कोरोना को हराने में। संकट के इस दौर से पूरी दुनिया गुजर रही है, हमारा देश गुजर रहा है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं उनका मनोबल आज बिल्कुल बढ़ा होगा और अपना जो संकल्प उन्होंने लिया है उसको पूरा करने के लिए और दृढ़ता के साथ ये फ्रंटलाइन योद्धा अब जुड़ जाएंगे।